हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय, आप देख रहे हो Agriculture एक मौका। Most welcome to all in my channel. Dear friends, आज हम CUET एग्जाम के लिए टॉप हंड्रेड Agriculture क्वेश्चन करने वाले हैं, तो आप बी रेडी होके चलिए हमारे साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपना, एक एकड़ कितने हेक्टेयर के बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर है लास्ट वाला option, option number D, zero point four zero four seven. Okay, दूसरा क्वेश्चन है, एक एम्प्यूल वैक्सीन कितने मुर्गियों के लिए है? इसका सही आंसर है पाँच मुर्गियों के लिए। तीसरा क्वेश्चन है अपना, एक मीटर क्यूब जल में क्या अभिप्राय होता है? तो गाइस आपको बता दें कि एक मीटर क्यूब जल में, ठीक है, एक हज़ार लीटर होता है। ठीक है, इसके बाद अगर आपसे पूछा जाए एक खेत का क्षेत्रफल पाँच पॉइंट पाँच हेक्टेयर है, आठ सेंटीमीटर गहरी सिंचाई करने के लिए कितने लीटर जल की आवश्यकता होगी? गाइस इसके लिए आपको पाँच पॉइंट पाँच से आठ में गुणा करना होगा, इसके आंसर आएगा चौवालीस। और आपको बता दें एक हेक्टेयर सेंटीमीटर में एक लाख लीटर होता है, इसी प्रकार चौवालीस हेक्टेयर सेंटीमीटर में चौवालीस लाख लीटर पानी की आवश्यकता होगी। इस प्रकार से क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं, तो इसको सीरियसली लीजिएगा। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है, एक खेत में बाजरा, गेहूं, मूंग फसल चक्र अपनाया गया है, क्षेत्र में, ठीक है, फसल की चक्र की गहनता कितनी होगी? तो आपको पता होना चाहिए कि इसका राइट आंसर है तीन सौ परसेंट, लेकिन इसको निकालने की ट्रिक भी होती है, लेकिन एक जो शॉर्ट वीडियो में इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, किया जा सकता। आप लोग कमेंट कीजिएगा, एक सेपरेट वीडियो बना के उसको हम एक्सप्लेन कर देंगे। छठा क्वेश्चन है, एक पाँच H P horse power engine से एक क्षेत्र, एक, एक हेक्टेयर क्षेत्र की औसत सिंचाई में कितना समय लगेगा? तो इसका राइट आंसर है अट्ठारह से बीस घंटे में, ठीक है, पाँच एच पी वाले इंजन से एक हेक्टेयर क्षेत्र की औसत सिंचाई की जा सकती है। सातवां क्वेश्चन है, एक इकाई शुष्क पदार्थ उत्पन्न करने के लिए पौधों द्वारा जितना जल वाष्पोत्सर्जन में प्रयुक्त किया जाता है वह कहलाता है। तो उसका राइट आंसर है वाष्पोत्सर्जन अनुपात, ट्रांसपिरेशन, ठीक है, यह कहलाता है ट्रांसपिरेशन अनुपात कहलाता है। ओके, तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नौवां क्वेश्चन अपना, एक बकरी पंद्रह जनवरी को ऋतुकाल में आती है तो वह दोबारा ऋतुकाल में कब आएगी? तो गाइस इसका मतलब होता है ऋतुकाल दोबारा रिटर्न कब होगा। तो आपको पता होना चाहिए जो बकरी का ऋतुचक्र होता है वो इक्कीस दिनों का होता है, उन्नीस से इक्कीस दिनों का। तो अगर जो हम पंद्रह जनवरी में उन्नीस से इक्कीस दिन जोड़ेंगे तो उसका राइट आंसर आएगा चार फरवरी। ठीक है, उसके बाद दसवां क्वेश्चन अपना, एक बार वायुमंडलीय दाब कितनी ऊंचाई के जल कॉलम को प्रदर्शित करता है? तो उसका राइट आंसर है दस मीटर। कभी कभी क्या करता है गाइस कि इसको सौ सेंटीमीटर लिख दे, ओ, एक हज़ार सेंटीमीटर लिख देता है। तो आप भ्रमित मत होइएगा, उसको एक हज़ार सेंटीमीटर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन होता है, एक बैल में अविकसित थनों की संख्या कितनी होती है? तो आपको पता है बैल नर है, उसमें थन तो होंगे नहीं, लेकिन होते हैं, अविकसित होते हैं। तो इसका राइट आंसर है चार, ठीक है। गाय जो बैल होती हैं उनमें चार अविकसित थन होते हैं, ठीक है। उसके बाद बारहवां क्वेश्चन है, एक क्यूसेक पानी में कितने लीटर पानी पर सेकंड को दर्शाता है? तो आपको इसका राइट आंसर होता है अट्ठाईस पॉइंट चार लीटर पर सेकंड। गाइस ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह न्यूमेरिकल लगाने में भी बहुत कामगर सिद्ध होता है, इसलिए इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। तेरहवां क्वेश्चन है अपना, एक कुड़क मुर्गी कितने अंडे सेने का कार्य करती है? तो गाइस आपको पता होना चाहिए कि कुड़क मुर्गी का कार्य होता है अंडे सेना। तो आपको पता होना चाहिए कि जो कुड़क मुर्गी होती है, ठीक है, वह आठ से दस अंडे को पर डे क्या कर सकती है, से कर सकती है, यानी कि हैचिंग कर सकती है, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन अपना, एक कटाई वाले चारे के ज्वार की कटाई का उचित समय क्या है? तो इसका राइट आंसर होता है कि जब भुट्टा, जब भुट्टे पे पचास परसेंट दाने जब आ चुके होते हैं उसी टाइम ज्वार को अपना काट लेना चाहिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, ऊंची लवण सहनशीलता किस फसल की है? तो इसका राइट आंसर होता है चुकंदर। चुकंदर एक हाई, ठीक है, लवण सहनशील फसल है। सोलहवां क्वेश्चन है, एक मेढ़ा वर्ष में कितने भेड़ों को गर्भाधान कर सकता है? तो इसका राइट आंसर है, ठीक है, चालीस से पचास। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है अपना गाइस, एक किसान एक हेक्टेयर में आम के पंचकोणीय विधि से लगाना चाहता है। यदि आम के पौधों की दूरी आठ इंटू आठ मीटर है तो मुख्य पौधों की कुल संख्या बताइए। तो गाइस आपको पता होना चाहिए कि एक, ठीक है, एक हेक्टेयर में दस हज़ार वर्ग मीटर आते हैं और कुल पौधों की संख्या निकालने का सूत्र है, ठीक है, हेक्टेयर में बटे, ठीक है, ठीक है, पौधों का अंतरण। उसके बाद जब आप अपन भाग देंगे तो जो आंसर आएगा, ठीक है, उसका आपको पता होना चाहिए कि जो पंचकोणीय विधि है, ठीक है, उसमें इक्यासी परसेंट पौधे और अधिक लगते हैं। जो संख्या आएगी उसका इक्यासी परसेंट निकालेंगे और उसके बाद जब उसको इक्यासी परसेंट वाला जो भाग आएगा और प्लस जो पूरा पौधों की संख्या थी उन दोनों को जोड़ लेंगे तो जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर ए दो सौ सतहत्तर, ठीक है, के लगभग। ओके, अट्ठारहवां क्वेश्चन है अपना, एक क्विंटल मूंगफली में करनाल एक्सट्रैक्शन विधि द्वारा तेल निकाला जा सकता है। तो इसका राइट आंसर होता है अट्ठाईस किलो। उन्नीसवां क्वेश्चन अपना, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन है, एक किलोग्राम जेम एवं जेली बनाने में कितना अम्ल मिलाते हैं? तो इसका राइट आंसर है अम्ल मिलाते ही नहीं है। बहुत से लोग मिली में डाल देते हैं लेकिन अम्ल मिलाते ही नहीं है। इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, zero point zero M L. Okay, इक्कीसवां क्वेश्चन है, एक ही खेत में एक ही वर्ष में लगातार दो फसलें उगाना क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर होता है द्विशस्य। द्विशस्य माने द्वि फसल। ओके, इसको अपन बहुशस्य नहीं कह सकते क्योंकि दो से अधिक जब फसलें उगाएंगे तो उसको हम बहुफसली कहते हैं, ठीक है। लेकिन जब अपन दो ही उगाएंगे तो उसको द्विशस्य बोलते हैं, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन है, एक ही वंश की दो प्रजातियों के क्रॉस करने को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है गाइस अंतः विशिष्ट संकरण, ठीक है। तेईसवां क्वेश्चन अपना, एक हरे बाड़े में, ठीक है, प्रत्येक गाय को कितना चौड़ा स्थान दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर होता है चार फुट, ठीक है, चार फुट चौड़े स्थान की आवश्यकता होती है गायों को। चौबीसवां क्वेश्चन है, ठीक है, एक हेक्टेयर धान की रोपाई के लिए कितने नर्सरी क्षेत्र की आवश्यकता होती है? नर्सरी का क्वेश्चन है गाइस, ठीक है, जो अपन खेत में पौधे लगाते हैं एक हेक्टेयर की, उसका एक बटे दसवां भाग यानी कि जीरो पॉइंट टेन हेक्टेयर की आवश्यकता होती है, ठीक है। पच्चीसवां क्वेश्चन अपना, एक हेक्टेयर खेत में बाजरे के कितने पौधे प्राप्त होते हैं? तो इसका राइट आंसर होता है दो लाख पौधे बाजरे के एक हेक्टेयर में पर्याप्त होते हैं, ठीक है। छब्बीसवां क्वेश्चन अपना, एक हेक्टेयर क्षेत्र के तालाब से, ठीक है, वैज्ञानिक पद्धति अपने अपनाने से प्रतिवर्ष औसत मत्स्य उत्पादन कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होता है गाइस चार हज़ार किलोग्राम, ठीक है, यानी कि चार हज़ार किलो मछली हम, ठीक है, आप वैज्ञानिक विधि से करें तो एक वर्ष में प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन अपना, एक हेक्टेयर क्षेत्र में खजूर की आठ इंटू आठ मीटर मीटर की दूरी पर पौधे लगाने पर कितने पौधे प्राप्त होंगे? तो आपको मैंने ट्रिक बताया था, आपको क्या करना है, दस हज़ार में चौंसठ से भाग दे देना है, तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ छप्पन पौधे, ठीक है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर क्षेत्रफल में गन्ने की बुआई के लिए तीन कनिकाओं वाले कितने टुकड़ों की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर होता है गाइस, ठीक है, लगभग तीस हज़ार। इसका राइट आंसर होता है पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार, लेकिन दो ऑप्शन में है नहीं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा लगभग तीस हज़ार टुकड़ों की आवश्यकता होती है। एक हेक्टेयर में गेंदे की खेती के लिए नर्सरी के लिए कितने बीज की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर होता है एक से डेढ़ किलोग्राम। तो एक है नहीं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डेढ़ किलोग्राम। तीसरा क्वेश्चन अपना, एक हेक्टेयर में दस सेंटीमीटर गहरी सिंचाई करने के लिए पानी की आवश्यकता होती है। अभी मैंने बताया था कि एक हेक्टेयर में ठीक है गुणा कर देंगे तो यानी कि दस हेक्टेयर सेंटीमीटर हो जाएगा, और एक हेक्टेयर सेंटीमीटर में एक लाख लीटर होता है, इसलिए दस हेक्टेयर सेंटीमीटर में दस लाख लीटर आंसर हो जाएगा। ओके, इकतीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर में सोनामुखी की सूखी पत्तियों का उत्पादन होता है, तो इसका राइट आंसर है दस क्विंटल, ठीक है। बत्तीसवां क्वेश्चन अपना, एक हेक्टेयर में चावल की बुआई के लिए डेपोक नर्सरी के लिए कितने क्षेत्र की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर है तीस मीटर स्क्वायर, ठीक है। डेपोक एक प्रचलित विधि है धान की। ओके, तैंतीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर में नर्सरी की, टमाटर की नर्सरी लगाने के लिए क्षेत्रफल में कितना आवश्यकता होती है, कितना बीज की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है 225 वर्ग मीटर। किताबों में गलत लिखा है इसलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान देना, 225 वर्ग मीटर, ठीक है। चौंतीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर भूमि में प्रतिरोपण हेतु देसी बैगन के कितने ग्राम बीज की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर होता है 500 से 700 ग्राम, ठीक है। इसके बाद पैंतीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर से, ठीक है, नीचे जमीन वाले लघु कृषकों को क्या कहते हैं, यानी कि जो जिनके पास एक हेक्टेयर से कम जमीन है उसको क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है सीमांत कृषक, ठीक है। जिनके पास एक हेक्टेयर से नीचे जमीन है उनको सीमांत कृषक बोलते हैं। छत्तीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर चीकू के बाग लगाने में कितने पौधों की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर है 120, यानी कि 100 प्लस 20, यानी कि 100 तो फिक्स है, 20 आगे पीछे हो सकते हैं। सैंतीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर तालाब में पचहत्तर मिमी की, ठीक है, स्वस्थ अंगुलिकाएँ सिंचित की जा सकती हैं। तो इसका राइट आंसर है, ठीक है, पाँच हज़ार से छः हज़ार। ओके, कितनी सिंचित की जा सकती हैं, कितनी अंगुलिकाएँ, तो इसका राइट आंसर है पाँच हज़ार से छः हज़ार, ठीक है। अड़तीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर नर्सरी में, ठीक है, धान के कितने क्षेत्र की रोपाई की जा सकती है? तो इसका राइट आंसर है, ठीक है, पंद्रह हेक्टेयर, यानी कि एक हेक्टेयर अगर आप नर्सरी लगा दो, ठीक है, तो आप पंद्रह हेक्टेयर की सिंचाई की रोपाई कर सकते हैं, ठीक है। उनतालीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर आलू लगाने के लिए सत्य बीज की आवश्यकता होती है, तो सौ से दो सौ ग्राम, इस विधि को टी पी एस कहते हैं। चालीसवां क्वेश्चन है, एक हेक्टेयर खेत का क्षेत्रफल कितने वर्ग मीटर होता है? तो इसका राइट आंसर है दस हज़ार वर्ग मीटर, ठीक है। इकतालीसवां क्वेश्चन है, एक पशु का सिर झुका हुआ है, तापक्रम असामान्य है, पशु जमीन पर लेटा हुआ है, पशु को क्या हुआ है? इसका राइट आंसर है, ठीक है, उसको मिल्क फीवर हो गया, ये मिल्क फीवर के लक्षण है, ओके। बयालीसवां क्वेश्चन है, एक पैकेट राइजोबियम कल्चर से दलहनी फसलों का कितना बीज उपचारित किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर है दस किलोग्राम, ठीक है। तिरालीसवां क्वेश्चन है, एक प्रजनक केचुआ छः माह में कितने केचुए पैदा कर सकता है? इसका राइट आंसर है, ठीक है, ढाई सौ, ओके, ढाई सौ केचुए पैदा कर सकता है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, एक संकर गाय, ठीक है, के दूध में कितने परसेंट वसा होती है? तो इसका राइट आंसर होता है, ठीक है, साढ़े चार परसेंट, ओके। अब पैंतालीसवां क्वेश्चन है, एक सांड से तक कृत्रिम बीज संग्रह विधि द्वारा, ठीक है, एक बार में कितना बीज प्राप्त किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है पचास एम एल बीज एक बार में वह देता है। छियालीसवां क्वेश्चन है, एक स्वस्थ व्यक्ति को प्रतिदिन कितने ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर होता है साठ ग्राम प्रोटीन एक स्वस्थ व्यक्ति को पर डे आवश्यकता होती है, ओके। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, एक सुअर के किनारे वाले तृतीय दांतों का अस्थायी जोड़ा गिर गया है तथा अस्थायी जोड़ा दांत निकल आए हैं। पशुओं की उम्र का अनुमान लगा सकते हो आप? हाँ, इसका राइट आंसर होता है छः महीने पे यह कंडीशन सुअरों में आती है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, एक उत्पादन के स्तर को बढ़ाने से दूसरे उत्पादन के स्तर में कोई प्रभाव नहीं पड़े, किंतु फार्म का कुल आय बढ़ जाए, ऐसी स्थिति के उत्पादों को कहेंगे। तो इसका राइट आंसर था पूरक, ठीक है, कंप्लीमेंट बोलेंगे। जो एक बार में एक का उत्पादन बढ़े दूसरे को कोई प्रभाव ना पड़े उसको पूरक बोलते हैं। ओके, उनचासवां क्वेश्चन है, एक देसी हल द्वारा एक दिन में जुताई किया गया संभवतः क्षेत्र क्या होता है? तो अभी बताते हैं इसको, ठीक है। राइट आंसर है इसका जीरो पॉइंट थर्टी हेक्टेयर, ठीक है। देसी हल से एक दिन में जीरो पॉइंट थर्टी हेक्टेयर की, ठीक है, जुताई हो सकती है, ठीक है। पचासवां क्वेश्चन है, एक वर्ष में कितने बार बिछावन बदलते हैं? पशु जिस पर रहता है उसको बिछावन कहते हैं, उसको एक वर्ष में दो बार जरूर बदलना चाहिए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना करना, दूसरी वीडियो में जरूर मिलना और अपने ज्ञान को वर्धन करना, ठीक है।